जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel SP classes में। आज की वीडियो हम लेकर आए हैं आपके लिए सामान्य ज्ञान का ओल्ड पेपर 2018 का। जो भी एमपी जेल प्रहरी परीक्षा की तैयारी कर रहा है तो वह देख लें कि किस प्रकार का यह ओल्ड पेपर 2018 में आया था एमपी जेल प्रहरी का। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखें और ऐसे ही वीडियो और पाने के लिए आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाएँ और ऑल पर क्लिक करें ताकि ऐसे ही वीडियो और हम जो बनाएँगे तो उनकी जो नोटिफिकेशन है वह आपके यहाँ तक पहुँचे। और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को आप शेयर करें ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। पीडीएफ के लिए आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ना होगा। टेलीग्राम ऐप में आपको सर्च करना होगा आईएएस स्टडी ट्रिक। यहाँ से आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पर हम जो वीडियो बनाते हैं उसकी जो पीडीएफ फाइल होती है वह हम टेलीग्राम ग्रुप में आपके लिए उपलब्ध कर देते हैं। तो आप टेलीग्राम ग्रुप से अवश्य जुड़ें। तो चलिए देखते हैं कि किस प्रकार का यह पेपर आया था एमपी जेल प्रहरी का 2018 में सामान्य ज्ञान का। तो फर्स्ट क्वेश्चन है कि केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने घोषणा की है कि भारत की दो सबसे लोकप्रिय प्रतियोगी परीक्षाएँ, संयुक्त प्रवेश परीक्षा और राष्ट्रीय योग्यता और प्रवेश परीक्षा निम्न द्वारा आयोजित की जाएंगी। तो भारतीय माध्यमिक शिक्षा प्रमाण पत्र या भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान, राष्ट्रीय परीक्षण एजेंसी या केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड। तो आपका आंसर क्या होगा? अगर आपसे आंसर बनता है तो कमेंट में ज़रूर बताएं क्या होगा इसका सही आंसर। तो इसका जो सही आंसर है वह है राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी, यानी कि विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा, राष्ट्रीय परीक्षण एजेंसी एनटीए। अगला क्वेश्चन है कि तुमकुर जिले के सूखा प्रभावित पावागढ़ क्षेत्र में 2000 मेगावाट की कुल क्षमता वाले प्रथम चरण शक्ति स्थल सौर पार्क का उद्घाटन हुआ, जो कि किस राज्य में स्थित है? तो कौन से राज्य में स्थित है यह? ओडिशा, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक या तेलंगाना? जल्दी से बताइए, आंसर बनता है तो जल्दी से कमेंट में बताएं क्या होगा इसका सही आंसर। क्वेश्चन नंबर दो, तो इसका जो सही आंसर है वह है कर्नाटक। कर्नाटक विकल्प नंबर तीन यहाँ पर जो है सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन मध्य प्रदेश के तीसरे मुख्यमंत्री थे? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कौन थे जल्दी से बताइए, निम्नलिखित में से कौन मध्य प्रदेश के तीसरे मुख्यमंत्री थे?
श्री कैलाश नाथ काटजू, श्री भगवंत राय मंडलोई या पंडित द्वारका प्रसाद मिश्रा या पंडित रविशंकर शुक्ल। तो आपका आंसर होगा श्री कैलाश नाथ काटजू, विकल्प नंबर एक यहाँ पर आपका जो है सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि घूमर किस भारतीय राज्य का पारंपरिक सामाजिक लोक नृत्य है? घूमर, घूमर बताना है, जल्दी से बताइए। राजस्थान, गुजरात, असम या पंजाब? तो इसका जो आंसर है वह है राजस्थान, विकल्प नंबर एक यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा राजस्थान। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस संस्थान द्वारा जागो ग्राहक जागो जागरूकता अभियान चलाया गया? जागो ग्राहक जागो जागरूकता अभियान चलाया गया तो किसके द्वारा चलाया गया है? तो आपका आंसर है वायदा बाजार आयोग, वायदा बाजार आयोग, विकल्प नंबर चार सही आंसर हो जाएगा, फॉरवर्ड मार्केट कमीशन। अगला क्वेश्चन है कि प्रथम भारतीय सामान्य चुनावों को वर्ष खालिस्तान में आयोजित किया गया था, तो कब आयोजित किया गया था? प्रथम भारतीय सामान्य चुनावों को वर्ष खालिस्तान में आयोजित किया गया था, तो कब आयोजित किया गया था? आपका आंसर होगा विकल्प नंबर दो, उन्नीस सौ इक्यावन बावन में। अगला क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश में सिरोंज शहर भूकंपीय क्षेत्र वर्गीकरण के खालिस्तान के अंतर्गत आता है, तो किसके अंतर्गत आता है? तो आपका आंसर होगा क्षेत्र टू, विकल्प नंबर तीन आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है जैन साधु तरुण सागर का जन्म मध्य प्रदेश के खालिस्तान जिले में हुआ था, तो कहाँ पर हुआ था? आंसर बनता है तो कमेंट में जरूर बताएँ। जैन साधु तरुण सागर का जन्म मध्य प्रदेश के खालिस्तान जिले में हुआ था। देवास, मुरैना, दमोह या आगरा मालवा, आगर मालवा। तो आपका आंसर होगा दमोह, दमोह विकल्प नंबर तीन सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि भारत में निजीकरण किया गया पहले रेलवे स्टेशन यहाँ स्थित है। भारत में निजीकरण किया गया पहला रेलवे स्टेशन यहाँ स्थित है, कहाँ स्थित है? इटारसी, गणेशगंज, हबीबगंज या खजुराहो। तो आपका आंसर होगा हबीबगंज। क्या होगा आपका आंसर? हबीबगंज, विकल्प नंबर तीन। वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं, और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। अगला क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश में जापानी औद्योगिक टाउनशिप खालिस्तान में स्थित स्थापित की जाएगी, तो पीथमपुर, सिंगरौली, कटनी, अबीना।
तो इसका आंसर क्या होगा? तो इसका जो आंसर है वह है पीथमपुर। क्या है इसका आंसर? पीथमपुर। विकल्प नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, कितनी राष्ट्रीय वार्षिक योजनाएँ अब तक प्रस्तावित की गईं? यह क्वेश्चन आया था कि कितनी राष्ट्रीय वार्षिक योजनाएँ अब तक प्रस्तावित की गईं? सात, पाँच, चार, छः। तो इसका आंसर क्या है जल्दी से बताइए। तो इसका आंसर है छः, विकल्प नंबर चार आपका सही आंसर होगा, विकल्प नंबर चार। अगला क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश के किस जिले में नौरादेही अभ्यारण्य स्थित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जल्दी से बताइए। मध्य प्रदेश का वह कौन सा जिला है जहाँ पर नौरादेही अभ्यारण्य स्थित है? बघेलखंड, ग्वालियर, सागर या रीवा? तो आपका आंसर होगा सागर। कहाँ पर है? सागर में है। मध्य प्रदेश के सागर जिले में नौरादेही अभ्यारण्य है। अगला क्वेश्चन है कि जनवरी 2018 में friends of M S M P summit कहाँ आयोजित किया गया था? तो कहाँ पर किया गया था friends of M P summit? Indore, Ujjain, Gwalior या भोपाल? जल्दी से बताइए। तो इसका जो आंसर है वह है इंदौर। इंदौर आपका सही आंसर हो जाएगा, विकल्प नंबर एक, इंदौर। अगला क्वेश्चन है कि रानी अहिल्या बाई होलकर द्वारा संरक्षित रेशम और सूती धागे के साथ चुने हुए, बुने हुए, सॉरी, बुने हुए कपड़ों का नाम बताएँ। तो क्या होगा इसका आंसर? तो इसका आंसर है महेश्वरी साड़ी, विकल्प नंबर एक यहाँ पर सही आंसर होगा। रानी अहिल्या होलकर, अहिल्याबाई होलकर द्वारा संरक्षित रेशम और सूती धागे के साथ बुने हुए कपड़े का नाम बताएं तो महेश्वर, महेश्वरी साड़ी। अगला क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश में वर्ष 2018 वार्षिक शासकीय स्वच्छ सर्वेक्षण सर्वे में दूसरे स्थान पर रखे जाने वाला शहर का नाम बताएं। तो कौन सा शहर है? इंदौर, उज्जैन या ग्वालियर या जो अगला विकल्प है भोपाल। तो इसका जो सही आंसर है वह क्या है? भोपाल। भोपाल आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि पंडित शिव कुमार शर्मा किस शास्त्रीय संगीत वाद्य यंत्र के उस्ताद हैं? सितार, सरोद, संतूर या वीणा? पंडित शिव कुमार शर्मा, तो आपका आंसर होगा संतूर, विकल्प नंबर सी तीन आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन मध्य प्रदेश का राजकीय पक्षी है? दूधराज या सुल्ताना बुलबुल या महाधनेश या गोड़ावड़ या नीलकंठ?
तो कौन सा है? निम्नलिखित में से कौन सा मध्य प्रदेश का राजकीय पक्षी है? तो आपका आंसर होगा दूधराज या सुल्ताना बुलबुल। विकल्प नंबर एक यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश में निम्नलिखित में से कौन से कछुओं की एकमात्र प्रजाति यहाँ पाई जाती है? तो एकमात्र प्रजातियाँ पाई जाती है कौन से कछुओं की मध्य प्रदेश में, जल्दी से बताइए। इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका जो सही आंसर है वह है जियो के लॉन एलिस एलिगेंस। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस सरकारी संस्थान ने भारत में कृषि अपशिष्ट के प्रतिशत का अनुमान लगाया? तो क्या है इसका आंसर? खाद्य और कृषि संगठन या केंद्रीय कटाई उपरांत अभियांत्रिकी एवं प्रौद्योगिकी संस्थान या भारतीय राष्ट्रीय कृषि सहकारी विपणन संघ मर्यादित या बादा वायदा बाजार आयोग। तो आपका आंसर होगा कि केंद्रीय कटाई उपरांत अभियांत्रिकी एवं प्रौद्योगिकी संस्थान। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी नदियों के तलछट से बनी है, बनी होती है एवं जिसमें पोटास अधिक लेकिन फास्फोरस कम होता है? तो कौन सी मिट्टी है जल्दी से बताइए। लेटेराइट मिट्टी, काली मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी या लाल, या जो अगला विकल्प है लाल और पीली मिट्टी। क्या होगा इसका सही आंसर? तो इसका जो सही आंसर है वह है जलोढ़ मिट्टी। विकल्प नंबर तीन यहाँ पर सही आंसर होगा जलोढ़ मिट्टी। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट के माध्यम से बताएं। यह था जो एमपी जेल प्रहरी 2018 का ओल्ड पेपर सामान्य ज्ञान का। और ऐसे ही और ओल्ड पेपर के जो वीडियो हम लाएंगे आपके लिए, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाएं और ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की नोटिफिकेशन आपके यहाँ तक पहुँचे। और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को आप शेयर करें ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें। और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। पीडीएफ के लिए आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ना होगा। टेलीग्राम ऐप में आपको सर्च करना होगा आईएएस स्टडी ट्रिक। यहाँ से आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पर हम जो भी पीडी जो वीडियो बनाते हैं उसकी जो पीडीएफ फाइल होती है वह हम टेलीग्राम ग्रुप में आपके लिए उपलब्ध कर देते हैं। तो आप टेलीग्राम ग्रुप से अवश्य जुड़ें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद।